Direct assessment. So now we will discuss about the direct assessment for selective uh, mutism. Uh, हमें डायरेक्ट असेसमेंट करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? हमें डायरेक्ट असेसमेंट करने की ज़रूरत इसलिए पड़ती है ताकि we are sure about that thing कि बच्चे के अंदर वाकई ही ये प्रॉब्लम एग्जिस्ट कर रहा है या नहीं कर रहा। जो साइकोलॉजिकल असेसमेंट होती है जो कि स्पेसिफिक टेस्ट के थ्रू की जाती है, जिनको हम स्टैंडर्डाइज टेस्ट करते हैं, जिनके नॉर्म्स डेवलप हुए हुए होते हैं, जिनके परसेंटाइल्स हमारे पास होते हैं, स्टैंडर्डाइज स्कोर्स होते हैं, तो we are relatively much confident about the diagnosis of the child. ठीक है, तो इस वजह से हम डायरेक्ट असेसमेंट करते हैं। लेकिन आपने ये हमेशा याद रखना है कि जब भी आप बच्चों के साथ असेसमेंट करोगे तो you make sure कि आप जिस शख्स को क्वेश्चनेयर दे रहे हो, आइदर वो उसका फादर है या मदर है या उसका टीचर है, वो ऐसा बंदा हो जो बच्चे के साथ मैक्सिमम टाइम स्पेंड कर रहा हो। अगर आप किसी ऐसे शख्स को दे देंगे जिस तरह उसकी मटर्नल आंट साथ आई हैं या पटर्नल आंट साथ आई हैं या अंकल साथ आए हैं और आप उनको वो क्वेश्चनेयर दे देते हो जो कि ज़्यादा टाइम उस बच्चे के साथ स्पेंड नहीं करता, तो इट इज़ मोर लाइकली कि शायद आपको उतने अप्रोप्रिएट रिस्पॉन्सेज ना मिलें जितने आपको उस वक्त मिल सकते हैं जिस वक्त उसके जो केयर गिवर है uh, वो उसके साथ uh, जो है वो आए। तो देर आर सर्टन टेस्ट जो कि हम सेलेक्टिव म्यूटिज़म के लिए यूज़ कर सकते हैं। उसमें से जो दो टेस्ट हैं हम आज उसके बारे में बात करेंगे। एक है selective mutism questionnaire, the other one is school speech questionnaire. तो हम यहाँ देखते हैं कि जो स्कूल स्पीच क्वेश्चनेयर है वो जो है बेसिकली टीचर जो है जो ज़्यादा टाइम उस बच्चे के साथ स्पेंड करती है वो इस चीज़ को फिल करेंगी, और जब वो फिल करेंगी तो जिन्होंने रिस्पॉन्सेज देने हैं वो किसके ऊपर देने हैं, always, often, seldom and never के ऊपर। अब आइटम इसके अंदर किस किस्म के हैं, मिसाल के तौर पर हम उनसे पूछते हैं when appropriate this student should talk to most peers at school. अब द पॉइंट इज़, आप ये देखें जो वर्ड लैंग्वेज है that is very important, when appropriate. ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि जब ऐसी सिचुएशन हो कि जहां बच्चे ने इंटरेक्ट करना है अपने क्लास फेलोज़ के साथ, तो क्या वो उस वक़्त इंटरेक्ट कर पाता है या नहीं कर पाता। इसी तरह when appropriate this student ask you questions. ठीक है, अब आस्क you का क्या मतलब है कि टीचर जो स्पेसिफिक टीचर है क्या वो उससे कोई सवाल कर सकता है या नहीं कर सकता। अब इसका जवाब भी जो है वो always, often, seldom and never के अंदर जो है वो दिया जाता है। माइट भी आप सबके जहन में ये बात आ रही हो कि हमारे कल्चर के अंदर तो क्वेश्चन आंसर को इतना इनकरेज नहीं किया जाता, तो इट माइट बी कि कल्चरली ये चीज़ मौजूद नहीं है। लेकिन ये क्वेश्चन जो है ये ये भी हो सकता है कि अगर बच्चे ने पानी पीने जाना है या वॉशरूम के लिए जाना है तो क्या वो टीचर से वो चीज़ आस्क कर सकता है या नहीं। तो ये चीज़ आपने हमेशा अपने ज़हन में रखनी है कि जो कल्चर सेंसिटिविटी है वो आपका अगर टेस्ट नहीं उसको कैटर कर रहा तो आपको माइंडफुल होना चाहिए। इसीलिए मैं अक्सर आपको ये बात कहती हूँ कि इट इज़ मोर अप्रोप्रिएट कि अगर आप ऐसे टेस्ट यूज़ करें जो कि कल्चरली सेंसिटिव हों, जो कि यहाँ पे अडाप्ट हुए हुए हैं या यहाँ की पॉपुलेशन के लिए डेवलप किए गए हैं। इसके बाद हम दूसरे क्वेश्चनेयर के ऊपर जाने से पहले हम ये देखेंगे कि आइटम नंबर सेवन और आइटम नंबर एट के ऊपर स्टारिक है, आपको स्टारिक का निशान नज़र आएगा। अब स्टारिक के निशान का मतलब ये है कि वो नीचे आपको ये बता रहे हैं कि इसकी जो आइटम है इन आइटम्स को टोटल आइटम स्कोर के अंदर हमने ऐड नहीं करना, यानी जब आपने इस स्केल का टोटल करना है तो वो वन टू सिक्स तक होगा, उसमें सेवन और एट आइटम नंबर एडेड नहीं होंगे। इसी तरह हम सेकंड क्वेश्चनेयर पे जाते हैं, that is the selective mutism questionnaire. जब हम सेलेक्टिव म्यूटिज्म क्वेश्चनेयर की बात करते हैं तो ये बेसिकली तीन डिफरेंट सेटअप में हम इसको मेज़र करेंगे बच्चे का behaviour at school, at home and here you can see social situation. और ये हम पेरेंट्स को देंगे। अब जब हम पेरेंट्स को देंगे तो हम देखते हैं कि आइटम्स कैसे हैं। उसमें आइटम क्या है, when appropriate my child talk to most peers at school, ठीक है, ऑलवेज है, ऑफन है, सेल्डम है और नेवर है। तो you need to be check this thing with the parent. तो पेरेंट आपको बताएगा कि हाँ जी uh, वो इस तरह का बिहेवियर शो कर रहा है या नहीं कर रहा है। इसी तरह होम से रिलेटेड जो सवाल है उसमें अगर आप देखो तो उसमें हम देखते हैं when appropriate my child talks to family member while in unfamiliar places, ठीक है, यानी घर में नहीं है, घर से बाहर है। फॉर एग्ज़ाम्पल वो किसी मैकडोनल्ड में गए हुए हैं या वो किसी जॉयलैंड में गए हुए हैं, तो किसी ऐसी जगह पे गए हुए हैं जो कि हाउस की सेटिंग नहीं है, तो क्या वहाँ पर बच्चा अपने फैमिली मेम्बर के साथ इंटरेक्ट कर रहा है या नहीं कर रहा, उसका रिस्पॉन्स भी जो है वो ऑलवेज, ऑफन, सेल्डम और नेवर के ऊपर है। थर्ड सिचुएशन हम देखेंगे जो कि सिचुएशंस हैं आउटसाइड ऑफ स्कूल। अब वहाँ पर आ, हम उनसे जो आइटम्स, डिफरेंट आइटम्स हैं उनमें से हम एक आइटम देखते हैं, when appropriate my child speaks with his or her doctor and or dentist, ठीक है। अब चूँकि हम ये कह रहे हैं कि सर्टन सिचुएशन में ये बच्चे नहीं बात करते, तो we also need to be check कि क्या ये सिर्फ स्कूल में बात नहीं कर रहे या बाहर भी कोई अदर ऐसी सोशल सिचुएशंस भी हैं जहाँ पर ये बच्चे बात नहीं करते। तो you also need to be identify these things. Then interference distress है, एक इसका पार्ट, लेकिन इंटरफेरेंस डिस्ट्रेस जो है अगर आप देखो तो इधर स्टारिक है। अब इस स्टारिक का मतलब क्या है कि इन सारे आइटम्स को आपने ऐड नहीं करना जिस वक्त आप टोटल स्कोर करोगे। तो why I am pointing out these things, because जब भी आप कोई भी स्केल यूज़ करो तो आपने ये देखना है कि कोई आइटम ऐसा तो नहीं है जो कि हमने टोटल स्कोरिंग में ऐड नहीं करना, कोई आइटम ऐसा तो नहीं है कि जिसकी हमने रिवर्स स्कोरिंग करनी है। तो you need to be very careful whenever you administering the test और whenever you doing the scoring.